हेलो दोस्तों, प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज इस वीडियो के अंदर हम भोजन के घटक कक्षा छठी पार्ट दो यानी चैप्टर नंबर टू के कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। हम आज बात करेंगे कि जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में, लेकिन वो आपके एक्सरसाइज के पार्ट नहीं है, यानी कि वो आपके एक्सरसाइज यानी अभ्यास के प्रश्न के अलावा प्रश्न होते हैं। यानी कई बार क्या होता है कि टीचर ना आपको पढ़ाते हैं, टॉपिक समझा देते हैं और आपको बोलते हैं कि अभ्यास के प्रश्न कर लेना। आप क्या करते हैं, यूट्यूब चैनल से या फिर किसी वेबसाइट से जाकर उन प्रश्नों के उत्तर लिख लेते हैं। फिर जब आप एग्जाम में बैठते हैं तो आपके प्रश्न कुछ अलग ही दिखते हैं, क्योंकि आपने चैप्टर तो ढंग से पढ़ा नहीं होता, तो हमें जो आंसर्स हैं वो नहीं मिल पाते। तो यही वो कुछ सामान्य से प्रश्न हैं जो आमूमन आप लोगों से आपके टीचर पूछते हैं। जैसे कि आपके पास यहाँ पर कुल नौ प्रश्न मैंने लघु उत्तरात्मक दिए हैं। ये जो आपके पास नौ प्रश्न हैं जो लघु उत्तरात्मक प्रश्न है बेटा, ये हमारा इस वीडियो के अंदर कवर होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में दीर्घ उत्तर वाले प्रश्न बताऊंगा। फिलहाल हम बात करते हैं प्रश्न संख्या एक के बारे में। हमारे शरीर को पौष्टिक भोजन की आवश्यकता क्यों होती है? अगर कोई आपसे पूछता है कि भैया हमारे शरीर में पौष्टिक सॉरी पौष्टिक भोजन की आवश्यकता क्यों होती है, तो आप कहेंगे क्या कि हमारे शरीर को निम्न कारणों से पौष्टिक भोजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि इनसे हमें ऊर्जा चाहिए होती है, वृद्धि के लिए आवश्यक है, स्वस्थ रहने के लिए आवश्यक है, बीमारियों से बचने के लिए आवश्यक है। अतः हम कह सकते हैं कि हमारे शरीर को पौष्टिक भोजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि अगर हम पौष्टिक भोजन नहीं करेंगे तो हमें ऊर्जा नहीं मिल पाएगी, वृद्धि विकास नहीं हो पाएगा, स्वस्थ नहीं रह पाएंगे, बीमारियों या रोगों से लड़ नहीं पाएंगे। प्रश्न संख्या दो की बात करते हैं। भोजन के विभिन्न समूहों के हमें नाम बताने हैं। भोजन को बच्चों कई समूहों में बांटा गया है। उन समूहों में से आपके पास पहला समूह है ऊर्जा प्रदान करने वाले भोजन, जिनमें बेटा कार्बोहाइड्रेट और वसा को डाला जाता है। यानी कि जिन भोजनों से हमें कार्बोहाइड्रेट या वसा मिलती है उसे हम कहते हैं ऊर्जा प्रदान करने वाले भोजन। शरीर बनाने वाले भोजन यानी कि प्रोटीन, जिससे हमारा शरीर सुदृढ़ बनता है, मांसपेशियां मजबूत बनती हैं। इसके बाद आता है रक्षात्मक भोजन, जिनसे हमारे शरीर की रक्षा होती है। इसमें बेटा हमारे खनिज और विटामिन्स आते हैं। यानी कि हो सकता है कि आपके टीचर इसके बारे में ना बताएं, क्योंकि आपके बुक के अंदर, NCERT के अंदर ये बात नहीं मेंशन थी। हालांकि हमने पढ़ा था कि ऊर्जा देने वाले भोजन हैं, हमारे पास प्रोटीन के गुण हमने वहां पर पढ़े, लेकिन ऐसे कुछ समूहों में बांटकर वहां पर नहीं दिखाया गया है। तो ये कुछ आपके पास एक्स्ट्रा नॉलेज है जिसको आप समझ लें तो बेटर रहेगा।
इसके बाद है बेटा प्रश्न संख्या तीन, रक्षात्मक भोजन क्या होते हैं? रक्षात्मक भोजन उन भोजनों को कहा जाता है जिनकी उचित मात्रा हमारे शरीर में अगर विद्यमान हो तो हमारे शरीर की रक्षा होती है बीमारियों से। वही कह रहा है रक्षात्मक भोजन वे भोजन जो हमारे शरीर को बीमारी से बचाते हैं रक्षात्मक भोजन कहलाते हैं, क्योंकि ये हमारे शरीर की साधारण वृद्धि और उचित कार्य के लिए आवश्यक होते हैं, जैसे विटामिन और खनिज हमारे रक्षात्मक भोजन हैं। उसके बाद है संतुलित आहार से आपका क्या अभिप्राय है, यानी संतुलित आहार किसे कहा जाता है? संतुलित आहार वह आहार होता है जिसमें भोजन के सभी आवश्यक अवयव या फिर आप कह सकते हो घटक उचित मात्रा में उपस्थित होते हैं, उन्हें हम संतुलित आहार कहते हैं या फिर वो संतुलित आहार कहलाता है। यह आवश्यक अवयव है कार्बोहाइड्रेट। ये बेटा इसके बीच में ना स्पेस डाल देना, ये साथ में हो गए, ये स्पेस आ जाएगा, ठीक है, ऐसे। तो वो है हमारे पास कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज तथा पानी, जो पहले प्रश्न में भी हमने जाना था। उसके बाद है बेटा प्रश्न संख्या पांच, रुक्षांश किसे कहते हैं? यह शरीर के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? फलों और सब्जियों के छिलकों में ये एक विशेष प्रकार का कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जिसे रुक्षांश कहते हैं, जिसको हमारा शरीर पचा नहीं सकता। ये ध्यान रखना है। रुक्षांश वनस्पति पदार्थ है जिसकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी होती है। किससे बनी होती है बेटा? सेल्यूलोज से। और हमारा शरीर सेल्यूलोज को पचाने के लिए नहीं बना। हमारे शरीर में इसे पचाने वाले एंजाइम नहीं होते हैं, फिर भी यह हमारे शरीर का भोजन का आप कह सकते हो एक आवश्यक अंग है। यद्यपि यह हमारे शरीर में पच नहीं पाता, किंतु अन्य पदार्थ जो हमारे नहीं पच पाए हैं उनको बाहर निकालने में मदद करता है। शरीर के जो अंदर रुक्षांश पाए जाते हैं उनके निम्नलिखित कार्य ये हैं बेटा। ये आहार नली में भोजन की गतिक्रम को बनाए रखने में मदद करता है। यानी अगर हमारे शरीर में बेटा रुक्षांश ना हो तो हमारे शरीर के अंदर जो भोजन है वो एक जगह पर अटक जाए, पचने के बाद भी मल के रूप में बाहर नहीं निकल पाएगा। यह आहार नली को स्वच्छ रखता है, साफ रखता है, कब्ज होने से हमारे शरीर को रोकता है। यह मल गति, मल गति मतलब जो हमारा पोटी आता है बेटा, उसकी गति को या गति क्रम को सुचारू रूप से बनाए रखता है। इसके बाद है बेटा हमारे पास अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छह, हमारे आहार में हरी सब्जियां होना क्यों आवश्यक है? यानी हमारे आहार के अंदर हरी सब्जियां क्यों होनी चाहिए? हमारे आहार में हरी सब्जियां निम्नलिखित कारणों से आवश्यक है। पहला, हरी सब्जी में हमें कई प्रकार के खनिज लवण जैसे लोहा, कैल्शियम, फास्फोरस, लवण आदि मिल जाते हैं।
हरी सब्जियों में कई प्रकार के विटामिन्स प्राप्त होते हैं। हरी सब्जियों में रुक्षांश होता है जो हमारे पाचन तंत्र को, उत्सर्जन तंत्र को ठीक बनाए रखता है। उसके बाद हरी सब्जियां खाने से मसूड़ों में कसर कसरत होती है, मतलब जब आप हरी सब्जियां खाओगे तो चबाओगे बेटा, और चबाओगे तो दांत ऐसे ऐसे होंगे तो कसरत होती है। हरी सब्जियां खाने से मसूड़े मजबूत रहते हैं और दांत भी सुरक्षित रहते हैं। उसके बाद है बेटा प्रश्न संख्या सात, कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, इस यह कितने प्रकार के होते हैं। हालांकि बेटा ये प्रश्न बहुत ही उम्दा लेवल का है, आपके हो सकता है एग्जाम में ना भी आए, पर आपका जानना जरूरी है। कार्बोहाइड्रेट ये कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना होता है बेटा। अगर आपसे कोई पूछ ले कि कार्बोहाइड्रेट किन तत्वों से मिलकर बना होता है तो आप बताएंगे कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। कार्बोहाइड्रेट से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से मंड या शर्करा के रूप में होते हैं। कार्बोहाइड्रेट के प्रकार को मुख्यतः तीन रूप में बांटा गया है। पहला है बेटा आपका मोनोसेकेराइड्स। मोनोसेकेराइड्स होते हैं जिनमें एक ही यूनिट होता है। डाइसेकेराइड्स में दो यूनिट होते हैं बेटा, और ट्राई या पॉलीसेकेराइड्स में तीन या तीन से ज्यादा होते हैं। उसके बाद है प्रश्न संख्या तीन, किसी खाद्य पदार्थ में मंड की उपस्थिति का परीक्षण कैसे किया जाता है? ये बहुत ही बेटा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर ये पूछा जाता है। मंड का परीक्षण, मंड के परीक्षण के लिए आलू जैसी कच्ची सामग्री को एक डिश में अल्प मात्रा में लीजिए, कम मात्रा में लीजिए। इसमें हमें तनु आयोडीन का दो या तीन बूंद डालना है। खाद्य पदार्थ के रंग में परिवर्तन को देखना है। यदि यह गहरा नीला या काला रंग का हो जाता है तो यह मंड को दर्शाता है। इसके बाद है हमारे पास आखिरी प्रश्न, प्रश्न संख्या नौ, किसी खाद्य पदार्थ में प्रोटीन का परीक्षण यानी कि प्रोटीन को टेस्ट कैसे किया जाता है। खाद्य पदार्थ में प्रोटीन का परीक्षण एक परखनली के द्वारा किया जाएगा। तो आपको एक परखनली लेना है, इसमें थोड़ा सा उबला हुआ अंडा लीजिए। अंडा आपका पता ही है प्रोटीन युक्त होता है। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह हिलाएं, आप इसे हिला लीजिए। अब ड्रॉपर की सहायता से परखनली में कॉपर सल्फेट की कुछ बूंदें आपको डालनी है। दस बूंदे कास्टिक सोडा मिलाने के लिए आप इसमें डाल दीजिए। परखनली को अच्छी तरह हिलाकर परखनली को कुछ समय के लिए रख दीजिए। परखनली में बैंगनी रंग का कुछ सॉल्यूशन नजर आएगा, यह प्रोटीन की उपस्थिति को सुनिश्चित करता है। तो उम्मीद है बेटा कि आपको ये नौ के नौ प्रश्नों के उत्तर समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जानेंगे कुछ और प्रश्नों के बारे में। आप चाहते हैं कि हर एक चैप्टर आपका अच्छे तरीके से समझ में आ जाए तो चैनल के साथ बने रहना है, चैनल को लाइक कर देना है, शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों को बोलें कि चैनल के साथ जुड़ें जिससे कि उनको भी इस चैनल से फायदा मिल सके। Stay tuned, take care, bye bye.